Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूँ tabita और हम लोग कर रहे थे Directing चैप्टर। Directing चैप्टर में फर्स्ट एलिमेंट कर लिया है। आज हम सेकंड एलिमेंट करेंगे जिसका नाम है मोटिवेशन। यानी कि Directing में सबसे पहले आपने उस बंदे को सुपरवाइज किया, गाइड किया, अब आप उसे मोटिवेट कर रहे हो कि भाई काम अच्छे तरीके से करना है, तुझे ये भी कर सकता है, तू वो भी कर सकता है, तेरे में सारी ताकतें हैं। तो यानी कि उसे मोटिवेशन कहा जाता है। हमें पता है ना, हमारे स्कूल्स में हमारी टीचर्स हमें बहुत मोटिवेट करती है, हमारे पेरेंट्स हमें बहुत मोटिवेट करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि हम अच्छी परसेंटेज स्कोर कर सके और उसका एक गोल होता है ताकि हमारा अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो सके, राइट गाइस। तो उसे मोटिवेशन कहा जाता है। बिजनेस में भी यही मोटिवेशन होता है कि हम अपने एम्प्लॉयज़ को समय समय पर मोटिवेट करते हैं ताकि वो बिजनेस के काम को अच्छी तरीके से कर सकें और उससे गोल भी कंप्लीट हो और उनमें भी एक ताकत बनी रहे कि भाई ठीक है, हम लेजीनेस ना आए, बेचारे डल ना पड़े रहें, तो वो चीज़ नहीं आनी चाहिए। तो इसलिए हम उन्हें टाइम टू टाइम मोटिवेट करते हुए चलते हैं। तो मोटिवेशन एक्चुअल में क्या होता है, उनको आ, मैं कहूँ प्रेरित करना, इंड्यूसमेंट करना, उनको, उनको उनके बिहेवियर को चेंज करना, स्टिमुलेट करना। तो देखो मोटिवेशन का जब भी आप ये टॉपिक पढ़ोगे तो आपको कुछ वर्ड हैं जो मोटिवेशन में आपको मेंशन करने बहुत ज़रूरी होते हैं, जैसे स्टिमुलेट करना, इंड्यूसमेंट करना, तो मोटिवेशन के लिए वर्ड यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। सो मोटिवेशन की एक डेफिनेशन देखते हैं बुक की लैंग्वेज में। Motivation is the process of, motivation एक process है, किस चीज़ का है? स्टिमुलेटिंग पीपल, लोगों को स्टिमुलेट करते हैं हम लोग, प्रेरित करते हैं किस चीज़ के लिए? To action to accomplish desired goal, कि वो काम करे और किस लिए काम करे, टू कंप्लीट या टू अकम्प्लिश डिजायर्ड गोल, ताकि गोल्स को हम अचीव कर सके। तो motivation is the process of stimulating people to action to accomplish desired goal. So motivation जो होता है वो क्या होता है, लोगों को इंड्यूस करना, उनको मोटिवेट uh, करना, स्टिमुलेट करना, ताकि वो काम को कर सके और अपने गोल को कंप्लीट कर सके। देखो आपको टीचर हमेशा मोटिवेट करती है, पेरेंट्स, ब्रदर, सिस्टर, कि भाई ट्वेल्थ है, अच्छी तरीके से पढ़ लो, अच्छी परसेंटेज आएगी। तो गोल क्या है आपका? अभी फ़िलहाल अच्छी परसेंटेज स्कोर करना, बट एक्चुअल में आगे का क्या है, for the admission of your college, तो कि कॉलेज में आपका अच्छी तरीके से एडमिशन हो सके, राइट, अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो सके, तो उसे मोटिवेशन कहा जाता है। तो हमें नॉर्मल लैंग्वेज में इसका मतलब पता है, लेकिन आपको बुक की लैंग्वेज की डेफिनेशन ज़रूर याद करनी है। सेकेंड चीज़, मोटिवेशन जब भी कहा जाता है तो मोटिवेशन का देखो एक ना process होता है, ठीक है, और मोटिवेशन ना दो चीज़ों पर डिपेंड होता है। किन दो चीज़ों पर डिपेंड होता है?
First one is motive and second is motivator. Motive यानी कि आपका इनर स्टेट, आपके अंदर की आत्मा क्या कहती है, क्या चुलबुली मच रही है आपके अंदर <laughs> कंप्लीट करने की काम को, उसे मोटिवेशन कहा जाता है। So motive is an inner state that energizes, activate, moves and direct behaviour toward the goal. तो हमारे अंदर होती है ना, कई बार हमें अगर पबजी खेलनी है ऐसे चुल मच जाती है भाई कि कहीं कोना मिले बंदा बस फ़ोन उठा के वहीं भागने लग जाता है। तो वो क्या होता है, आपका मोटिव होता है, राइट। इस तरीके से हमारा ट्वेल्थ में परसेंटेज देखो पढ़ना है ना, तो ट्वेल्थ की परसेंटेज की बात करते हैं, तो ट्वेल्थ में परसेंटेज स्कोर करना हमारा मोटिव होता है। तो जो हमारे अंदर एक एनर्जी ला देता है कि नहीं हमें तो पढ़ना है, हमें अपना टाइम वेस्ट नहीं करना गाइस, राइट। तो दैट इज द मोटिव। अब मोटिवेटर क्या है? मोटिवेशन के लिए हमेशा हमारे को कुछ चीज़ इन रिटर्न मिलती है जो कि मोटिवेटर होता है, जो हमें मोटिवेशन, अ, मतलब हमें पता है कि हमें ट्वेल्थ में अगर हमारी परसेंटेज हमारी अच्छी आएगी तो हमारा कॉलेज में अच्छा एडमिशन हो पाएगा, अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो पाएगा, दैट इज़ द मोटिवेटर। तो हमेशा जब भी हम मोटिवेशन, अ, मोटिवेट होते हैं तो उसके पीछे हमेशा कोई ना कोई रीज़न होता है। तो motivator is the technique use to motivate people in an organisation. तो अब ऑर्गेनाइजेशन में मोटिवेशन हम करते हैं, भाई अच्छे तरीके से काम करो, ये करो, तो क्यों? ताकि आपकी इनकम अच्छी हो सके, आपकी सैलरी अच्छी हो सके, आपको अच्छे बोनस मिल सके, या फिर आपका रिकग्निशन हो सके, लोग आपको पहचान सके बिजनेस में। तो बिजनेस में अलग मोटिवेशन है, ठीक है, नॉर्मल लैंग्वेज में भी, नॉर्मल हमारी ऑर्डिनरी लाइफ में भी है एंड बिजनेस में भी है। तो इसे मोटिवेटर कहा जाता है, जो कि हमारा मेन एम होता है, जिसकी वजह से हम मेहनत कर रहे होते हैं कि हमें ये मिलने वाला है, राइट गाइस। तो मोटिव और मोटिवेटर हमने पढ़ लिया। अब मोटिवेशन का process बहुत सिंपल, बहुत ईजी सा है, बहुत छोटा सा भी है। सबसे पहले क्या होता है, हमारे माइंड में एक अनसेटिस्फाइड नीड होती है। तो मोटिवेशन में सबसे पहला आता है अनसेटिस्फाइड नीड, यानी कि हमारी एक ऐसी नीड जो पूरी नहीं हो रखी है, जिसे हमें पूरा करने की हमारे अंदर एक एनर्जी आ रखी है कि हमें इसे पूरा करना है, आग लगी हुई है कि भाई अब तो हमें नाइन्टी परसेंट से नीचे लाने ही नहीं अपने marks. That is the unsatisfied need which create tension. तो सेकंड चीज़ क्या होती है, उसकी वजह से टेंशन रहती है भाई कि अब तो हमें पढ़ना है, हमें काम करना है, तो जिसकी वजह से हमारे माइंड में टेंशन रहेगी। टेंशन से इट ड्राइव्स, थर्ड है ड्राइव, यानी कि वो फिर क्या चेंज लेके आती है, सर्च बिहेवियर। तो फोर्थ है सर्च बिहेवियर, यानी कि अब आप जब टेंशन में होते हो ना तो आप कुछ अपना दिमाग चलाते हो, इट ड्राइव्स, क्या चलाते हो, अपना दिमाग चलाते हो और क्या करते हो, सर्चिंग करते हो कि यार मैं कैसे कैसे इस काम को कंप्लीट कर सकूं, ठीक है। और जैसे ही वो काम आपका कंप्लीट हो जाता है, आपकी नीड सेटिस्फाइड हो जाती है, आपकी टेंशन ख़त्म हो जाती है। अब मैं तो ट्वेल्थ का अगर बात करूँ, ट्वेल्थ की अगर बात करूँ तो सबसे ज़्यादा ना मैंने देखा है कि बच्चों में जो टेंशन क्रिएट होती है ना, वो पबजी ना खेलने की होती है। अगर पेरेंट्स ने फ़ोन छीन लिया तो उनका सबसे पहले टेंशन आ गई। टेंशन आने के बाद एक अनसेटिस्फाइड नीड है, भाई पबजी खेलनी थी, सारे दोस्त आ रखे हैं, that is the unsatisfied need. अब टेंशन माइंड में कैसे करें, क्या करें, जिसकी वजह से इट ड्राइव्स और सर्च बिहेवियर। अब बहन का फ़ोन मिलता है या बड़े भाई का, किससे छीने या कब मम्मी की नज़र हटे और हम फ़ोन लेके वहाँ से कल्टी हुए, तो सर्च बिहेवियर स्टार्ट होता है और जाके हम लोग जैसे ही मौका मिलता है कोने में जाके बैठ जाते हैं और पबजी खेलने लग जाते हैं। फिर हमारी नीड जो है वो सेटिस्फाइड हो जाती है और टेंशन ख़त्म हो जाती है। तो देखो ये तो आप ही की लाइफ में अभी अप्लाई हो गया है, है ना। तो ये मोटिवेशन का process होता है। तो मोटिवेशन हमेशा, मैं देखो पबजी का ही एग्जांपल नहीं, लाइफ में भी हमारी ये चीज़ होती है। जब हम बिजनेस में या किसी भी इन्वॉल्व कंपनी में काम कर रहे होते हैं तो हमारी एक अनसेटिस्फाइड नीड है, यानी कि चाहे हमारी सैलरी कम हो, अगर हमारी सैलरी कम है, हमें बढ़ानी है तो हमें पता है कि हमें एक्स्ट्रा काम करना है, तो हमें टेंशन रहेगी कि अभी हमें एक्स्ट्रा काम करना है। फिर हम ना सर्च करेंगे बिहेवियर कि यार कैसे करके मैं अपनी सैलरी बढ़ाऊँ या मैं कुछ और भी काम कर सकता हूँ या इसी कंपनी में रहते हुए मुझे कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट करने हैं, तो हम एक्स्ट्रा एफर्ट करने लगते हैं। जैसे हम एफर्ट्स करने लगते हैं, कंपनी को दिखता है, नज़र आता है, तो कंपनी हमारी पे एंड अलाउंसेस बढ़ा देती है। जैसे ही बढ़ाती है हमारी टेंशन ख़त्म हो जाती है, कम हो जाती है। तो ये एक मोटिवेशन का process है, ये हमारी लाइफ में हर जगह अप्लाई होता है गाइस। तो ये था मोटिवेशन का process. अब मोटिवेशन जो है ना वो बहुत छोटा सा टॉपिक नहीं है, बहुत सारे टॉपिक है डिफरेंट डिफरेंट जो मैं वन बाय वन कवर करूँगी, तो मेरे साथ बने रहिए और एक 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 करके हम इस वीडियो को कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।